आज सुबह जो दुखद घटना हुई जिसमें कि दो होटलों में यहाँ पर आग लगी चारबाग के आसपास, इसके बाद जिला प्रशासन ने भी और पुलिस ने भी यह निर्णय लिया है। डीजीपी सर के निर्देश पर हम लोगों ने अभी मैंने सीएफओ की और एफएसओ की सभी की मीटिंग की और उस मीटिंग में जो रूल्स हैं और जो एक्ट हैं फायर सर्विस के, उसके हिसाब से एक अभियान चलाकर एक महीने के अंदर में चारबाग और इसके आसपास के जितने क्षेत्र हैं, जो भी नियम से विरुद्ध जिनका भी होटल बना हुआ है और जिसमें कि फायर सर्विस की एनओसी नहीं है, उन लोगों को सील करने का अभियान चलाया जाएगा। इस विषय में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब से भी हमारी बातचीत हो चुकी है और 2017 के सितंबर में भी हम लोगों ने इस तरह का एक अभियान चलाया था, उसकी रिपोर्ट है हम लोगों के पास और उसके आधार पर कल से हम लोग कार्रवाई करना इसमें शुरू करेंगे और जो भी नियम से अलग हटकर जो भी कार्य कर रहे होंगे उस पर कार्रवाई करेंगे। साथ ही साथ मैं आपके माध्यम से ये बताना भी चाहता हूँ कि जो फायर सर्विस एक्ट्स है और उसके जो रूल्स 2005 के बने हुए हैं, उसमें 15 मीटर से ऊपर के जो भी होटल हैं और या जो भी ऊंची बिल्डिंग है उसके लिए फायर सर्विस की एनओसी लेनी मस्ट है। तो जो भी लोगों के जिनके भी पास यदि 15 मीटर से जो भी बिल्डिंग ऊंची है और उसके पास यदि फायर सर्विस की एनओसी नहीं है तो फायर सर्विस की एनओसी ले लें, अपनी ऑडिट करवा लें फायर की, नहीं कराने पर उनके खिलाफ जो विधिक कार्रवाई है उन सभी के खिलाफ विधिक कार्रवाई भी की जाएगी।